ह्यूमन हिस्ट्री में बल्ब का इन्वेंशन एक बहुत बड़ा इन्वेंशन साबित हुआ, जिसकी वजह से हमारी पूरी ह्यूमन सिविलाइजेशन ही एक स्टेप आगे चली गई थी। हम लोगों ने बल्ब का बहुत यूज़ किया, खूब लाइटें रात में लगाई हर जगह पे, रात में काम करना हमारा शुरू हो गया धीरे धीरे, स्ट्रीट लाइट हर जगह लगा दी, काफ़ी अच्छा हम लोग को पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिला। उसकी वजह से अभी तक हम लोग जितना भी देखते थे कि यहाँ पर यार pollution हो रहा है, काफ़ी ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लेशियर पिघल रहे हैं, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से कोलकाता, मुंबई जैसे शहर डूबने की नौबत आ गई, मालदीव जैसा पूरा देश का देश ही हो सकता है आके आगे चल के डूब रहा है। लेकिन आज उससे भी एक और नई प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, बल्ब का अधिक यूज़ करने की वजह से हम लोग के यहाँ सामने Light Pollution की भी प्रॉब्लम खड़ी हो चुकी है। अब Light Pollution होता क्या है? Light Pollution जब हम लोग किसी आर्टिफिशियल light को, बल्ब को, ट्यूब लाइट को, जो हमारी बनी आई हुई light है, आर्टिफिशियल light से इनअप्रोप्रिएट यूज़ करने लगते, ओवर यूज़ करने लगते, ज़बरदस्ती हमारे यहाँ पर ट्यूब लाइट जल रहे हैं, घरों में light जल रही है, जो है एडवर्टाइजमेंट करने के लिए काफ़ी सारी लाइटें जलती रहती हैं, हमारे यहाँ स्ट्रीट लाइट फालतू ही जल रही हैं, वहाँ पर बहुत कम लोग आते जाते हैं, उसकी वजह से Light Pollution का एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है। अब उसका निगेटिव इम्पैक्ट आया क्या है, ह्यूमन हेल्थ में इसका निगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिला है। रात में कई लोगों को नींद आना बंद हो गई है इसकी वजह से, आंखों में दिक्कत होना शुरू हो गई है। वाइल्ड लाइफ जो होता था उनका नेचुरल बिहेवियर होता था, उनमें चेंजेस देखे जा रहे हैं साइंटिस्ट के द्वारा। उसकी वजह से कई बार हम आप लोगों ने देखा होगा रात में पहले समय पे हम छत में जाते थे आराम से तारे दिख जाते थे, आजकल देखना है तो बहुत मुश्किल है, रेयर ही हो सकता है एक आध स्टार दिख जाए तो बहुत बड़ी बात है। और आप अगर किसी बड़े शहर में हो, दिल्ली मुंबई जैसे शहर में हो, तो फिर तो बहुत ही मुश्किल है कि दिखेंगे ही सही। तो इसका एक बहुत ख़राब इम्पैक्ट हुआ है light का, आज जो आगे चल के अब हमें देखने को मिल रहा है। Light Pollution दुनिया भर के लिए ग्लोबल प्रॉब्लम बन चुका है। World atlas of night sky brightness ये एक कंप्यूटर जनरेटेड मैप है। हजारों सैटेलाइट्स की मदद से ऐसे एक ग्लोबली मैप बनाया गया है आर्टिफिशियल कंप्यूटर के अंदर, जिसमें देखा गया कि नाइट के समय पे हमारे इतने ज़्यादा जितना भी लैंड एरिया रहता है लगभग वो पूरा ही light में कवर रहता है। हमारे यहाँ पर लगभग अमेरिका का जो रीजन है, हमारा मिडिल ईस्ट का जो रीजन है, साउथ ईस्ट की जो कंट्री है, हमारे यहाँ एशिया के जो कंट्री है, यूरोप का जो कंट्री है, वो पूरी तरीके से स्काई ग्लो के अंडर था। मतलब कि ज़्यादातर इसका जो रीज़न आ रहा था, जैसे कि जो कंट्रीज़ होती हैं वो उनकी पॉपुलेशन ज़्यादातर अर्बन एरियाज़ में रहती है, सिटीज़ में रहती हैं, तो उनकी वजह से अमेरिका में देखा गया कि अमेरिका के लगभग 99% और यूरोप की भी 99% जो जनसंख्या है वो रात में स्काई ग्लो के अंडर रहती है पूरा। मतलब कि और इसका रीज़न क्या बताया गया, इसका रीज़न ये बताया गया कि जितना भी हम लोग रात में बहुत ज़्यादा अपनी कार की light को यूज़ करते हैं, हम लोग जो स्ट्रीट लैंप होती है, स्ट्रीट लाइट होती है, वो उसको यूज़ करते हैं, फालतू में ही चलती रहती है रात में। फिर उसके बाद फैक्ट्रीज जो रात में काम करती हैं, ऑफिसेज जो रात में काम करती है, इसकी वजह से light ग्लो होता है। पूरे शहर में जब इतना ज़्यादा यूज़ हो रहा होता light, तो पूरा आसमान light से भर जाता, लगता ही नहीं है वहाँ के शहर में रहने वाले लोगों को लगता ही नहीं है कि हम कहीं भी रात में काम कर रहे हैं। फिर उसकी वजह से इसमें कई सारी जगह देखा गया कि जो बिल्कुल डार्क एरिया था वो सिर्फ उसी जगह मिला, जैसे कि सहारा का जो रीजन है, हमारा जो अमेजोन का जो रीजन है, अमेजोन के जो जंगल है, साइबेरिया में ज़्यादातर देखा गया कि बिल्कुल रात में पूरा डार्क था उस एरिया में। और इसका काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, जैसे कि हम लोग, मैंने आपको बताया है कि रात में आजकल रेयरली ही होता है कि दो चार गिनती के तारे आपको गिनने को मिल जाएं। फिर उसके बाद और अगर और बड़ी सिटीज़ में रह रहे हैं तो और प्रॉब्लम है। उसके बाद जो हमारे एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं, एस्ट्रोनॉमर्स जो स्टडी करते हैं कई सारे सेलेस्टियल बॉडीज़ को अर्थ में रह के अपने टेलीस्कोप से देखते हैं, उन लोगों ने बताया कि उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। अब वो कैसे प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे टेलीस्कोप से वो लोग देखते हैं तो इतना ज़्यादा light ग्लो रहता है, स्काई ग्लो पूरा रहता है, पूरे आसमान में light light रात के समय पर रहती है, तो उन लोगों को सेलेस्टियल बॉडीज़ देखने में प्रॉब्लम होती है। दूर के स्टार जो होते हैं, मिल्की वे होता है, गैलेक्सी होता है, कई सारी गैलेक्सीज हो गए, प्लैनेट्स हो गए, उन लोगों को देखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। उसकी दिक्कत ये आ रही है कि फिर उनको उस इन सब चीज़ों की स्टडी करने में दिक्कत हो रही है। तो समझ सकते हैं आप लोग कि Light Pollution हमारे लिए अब कितना ज़्यादा सीरियस होता जा रहा है। आर्टिफिशियल light को बहुत ज़्यादा यूज़ करने की वजह से ह्यूमंस में और एनिमल्स में पूरा रिदम बिगड़ चुका है। हमारा जो पूरा एक साइकिल होता है, भगवान ने हमको एक पूरा 24 आवर्स का एक साइकिल बना के दिया हो, जिसमें हमें इतना समय डे में रहना है, इतना समय नाइट में रहना है। उसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, भगवान ने पूरा एक सिस्टम बना के दिया हुआ है जिसकी वजह से हम एक हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, नेचर के उस फिनोमिना को ही चैलेंज करना शुरू कर दे रहे हैं, नेचर को ही चैलेंज करना शुरू कर दे रहे हैं। रात रात भर लोग जग रहे हैं, light में रह रहे हैं। फालतू में हम लोग को कई एग्जाम्पल देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर बेफालतू में light जल रही होती है, जिसकी वजह से हम लोग पूरे टाइम पे लगभग स्काई ग्लो के अंडर पे रहते ही रहते हैं। उसकी वजह से अब क्या हो रहा है, हमारे शरीर में एक हार्मोन रिलीज होता है जिसका नाम है मेलाटोनिन। अब ये हार्मोन जो है रात में रिलीज होता है जब हम लोग डार्कनेस में रहते हैं। हम लोग जब डार्कनेस में बहुत ज़्यादा रहते हैं, light में कम रहते हैं, सोते हैं, रात में समय रहते हैं, तो ये हमारे अंदर रिलीज होता है। अब हम लोग ज़्यादातर इस समय पे स्काई ग्लो के अंडर रह रहे हैं, light में रह रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा निगेटिव इंपैक्ट्स आना शुरू हो गए हैं। अब कैसे इम्पैक्ट्स आ रहे हैं, हमें हेडेक हो रहा है, हमें स्ट्रेस हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है, इनएक्सिटी हो रही है। हम लोग को जो स्लीप साइकिल होता है, हमारा सोने का समय पूरा एक साइकिल होता है, वो पूरा बिगड़ चुका है। कब सो रहे हैं, कभी भी जग रहे हैं, पूरा टाइम बिगड़ चुका है हमारे शरीर में, जिसकी वजह से मेलाटोनिन हार्मोन रिलीज नहीं हो पा रहा। उसका सबसे बड़ा रीज़न है ब्लू light. ब्लू light अब कहाँ से आती है? ब्लू light अभी जो आप फ़ोन देख रहे हैं उससे रिलीज़ होती है। हम लोग कंप्यूटर लैपटॉप यूज़ करते हैं उससे ब्लू light निकलती है। हम लोग सबसे बड़ा, जो सबसे बड़ा रीज़न है ब्लू light निकलने का, ब्लू light निकलने का रीज़न है LED light, light emitting diode, जो हम लोग एलईडी बल्ब यूज़ करते हैं, LED rod tube light use करते हैं, तो एक तो वो बहुत ज़्यादा सस्ती रहती है, तो इसलिए सब लोगों ने वही वही यूज़ करना यूज़ करना शुरू कर दिया और उसका इफेक्ट भी बहुत अच्छा रहता है, बहुत ज़्यादा light होती है और कम वोल्ट का रहता है, कम एनर्जी यूज़ करती। लेकिन अब हमें उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। ब्लू light की वजह से हमारे शरीर के अंदर जो मेलाटोनिन हार्मोन होता है वो रिलीज़ होना बंद हो गया, तो हम लोग को इतना ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। एनिमल्स में हम लोग को बहुत ज़्यादा रैंडम चेंजेस देखने को मिले हैं उनके बिहेवियर में Light Pollution की वजह से। जैसे कि जो उनका माइग्रेशन पैटर्न होता था वो चेंज हो चुका है, जो स्लीप साइकिल होती थी एनिमल्स की, बर्ड्स की, वो चेंज हो चुकी है, जो अपने हैबिटेट बनाते थे वो चेंज हो चुके हैं। अब जैसे कि एग्जाम्पल देखें, जो सी टर्टल होता है और बर्ड्स होती हैं काफ़ी सारी, वो लोग अपने नेविगेशन के लिए जब माइग्रेट करती हैं अपने डायरेक्शन तय करने के लिए मून light का रात में यूज़ करती हैं और अपना उससे नेविगेशन करती हैं, उससे अपना डायरेक्शन तय करती हैं। अब कई बार स्काई ग्लो होने की वजह से बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल light हम लोग यूज़ कर देते हैं, उसकी वजह से वो लोग अपना डायरेक्शन ही चेंज कर देते हैं, डायरेक्शन भूल जाते हैं अपने, उनको कहाँ जाना है, वो कई बार गलत जगह पे चली जाती हैं। और कई बार तो ऐसा देखा गया कई सारे एनिमल्स की डेथ तक हो गई है, इतने ज़्यादा खतरनाक है ये स्काई ग्लो हमारे लिए। अब जैसे एक और एग्जाम्पल ले तो जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स आपने देखे होंगे, कीड़े मकोड़े होते हैं, वो लोग ये आर्टिफिशियल light के कॉन्टैक्ट में आने की वजह से मर जाते हैं। तो ये खाना होते हैं बड़ी बड़ी बर्ड्स का, चील कौवों का, बर्ड्स का, छोटे छोटे चिड़ियों का खाना होते हैं ये छोटे इंसेक्ट्स। तो ये जब नहीं रह जाते हैं तो फिर उनको भी दिक्कत होने लगती। अब इसके लिए पहल की गई है कि इसके लिए एक स्टेप उठाया गया है कि जितनी बड़ी कंट्रीज है काफ़ी सारी, उसमें ये कहा गया है कि जब बर्ड्स रात में माइग्रेशन करती हैं, अपने इधर से उधर जाती है, तो हम लोग अपनी पूरी बिल्डिंग की light बंद कर देंगे। इसे एक नाम दिया गया है light ऑफ। लेकिन ये कोई ज़्यादा खास काम नहीं करेगा मेरे हिसाब से, इसलिए क्योंकि हम लोगों ने इतना ज़्यादा पूरी की पूरी सिटी को ही हम स्काई ग्लो कर रखा है, तो रेगिस्तान में चम्मच से रेत समेटने के बराबर होगा ये, उससे ज़्यादा और कुछ इसका फ़र्क नहीं पड़ने वाला। Light Pollution भी तीन टाइप के हो जाते हैं। पहला होता है ग्लेयर। अब ग्लेयर क्या होता है, जैसे एक पर्टिकुलर सोर्स से इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस में light आ रही हो कि आपको देखते ही ना बन रहा हो। जैसे कि जब कोई कार ड्राइव करता है तो सामने, अगर आप रात में कार ड्राइव कर रहे हो, सामने से कोई कार आ रही है, उसमें light जल रही है, तो वो इतनी तेज़ दिखती थी कि सिर्फ अंदाजे से आप कार ड्राइव कर सकते हो कहाँ से निकलना है, लेकिन आपको सामने दिखता नहीं था कि कहाँ कौन सी डायरेक्शन से कार आ रही है। और दूसरा होता है क्लटर। अब क्लटर होता है कि जैसे बहुत अलग अलग जगह से light आ रही है, जैसे कि आप चौराहे पे किसी पे जाते हो, कहीं ऐसी जगह पे चले जहाँ बहुत सारे light लगे हो, बल्ब लगे, एडवर्टाइजमेंट हो रहा, हर जगह लगा हो, और, और कन्फ्यूजन में पड़ जाओ कहाँ कहाँ से light आ रही है। जैसे कि हम अमेरिका में टाइम स्क्वायर बहुत फेमस है, टाइम स्क्वायर एक चौराहा है, वहाँ पर अमेरिका के अंदर न्यू स्क्वायर बहुत बार नाम सुना होगा आप लोगों ने, तो वहाँ हर जगह एडवर्टाइजमेंट लगा रहता है, यहाँ पर भी हर चीज़ का एडवर्टाइज, light जगमग रहती, तो उसे क्लटर कहते हैं। नेक्स्ट होता है light trespass. Light trespass उसे कहते हैं कि जब आपको ज़रूरत नहीं है लेकिन तब भी आपको देखना पड़ रहा है। जैसे कि आपका कोई रूम है, आप वहाँ पर सो रहे हो, लेकिन आपके विंडो के पास में ही एक स्ट्रीट लाइट लगी, तो वो स्ट्रीट लाइट की लाइट रोड पे जा रही ठीक है, लेकिन बेफालतू में ही आपके रूम पे वो लाइट आ रही है तो उसे ट्रेस पास कहते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है लेकिन आप उसमें तब भी कुछ कर नहीं सकते। तो ये मेनली तीन टाइप के Light Pollution होते हैं। अब Light Pollution को कम करने के लिए आखिर क्या कर सकते हैं हम लोग? ज़्यादा से ज़्यादा क्या ही कर लेंगे, लाइट बंद कर देंगे। हम लोग अपने रूम की छत की इन जगहों की बेफालतू में लाइट नहीं चलने दे सकते, लेकिन कुछ ऐसे काम हो सकते हैं जैसे हम लोग आगे चल के कर सकते हैं। जैसे जो स्ट्रीट लाइट होती हैं, काफ़ी सारी ऐसी स्ट्रीट लाइट हैं नए बड़े बड़े देशों में जो कि ऑटोमेटिकली डिज़ाइंड होती हैं कि अगर वहाँ से कार निकली तो वो चालू हो जाएंगी, वरना वो बंद रहती हैं। तो ऐसी लाइट को हम लोग को अपने देश में भी लाना पड़ेगा और हम लोग का अवेयरनेस भी फैलानी पड़ेगी कि भैया फालतू लाइट वाइट मत चालू कर रखो, अगर छत की लाइट चालू है फालतू में तो वहाँ वरांदा की चालू है, बालकनी की चालू है, तो इन सब जगहों में जहाँ ज़रूरत ना हो वहाँ बंद करके रखा करो। उससे फ़ायदा क्या होगा, एक तो एनर्जी की वेस्टेज भी कम होगी और साफ नाइट स्काई हमें देखने को मिलता है, हमें तारे आसानी से देखने को मिल जाएंगे फिर इस तरह में। तो फिर आपकी क्या लगता है कि इतना ज़्यादा स्काई ग्लो होने की वजह से हम लोगों का लाइट का बेफालतू का इतना यूज़ होना सही है कि गलत है? ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।